जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, आज एक ऐसे टॉपिक को यहां पर हम लोग देखेंगे जिस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछा ही पूछा जाता है, यानी कि इस क्लास से, इस क्लास में 50 लगभग क्वेश्चंस होंगे। इन सभी क्वेश्चंस को अगर आप लोग कर लेते हो तो आपके परीक्षा में एक से दो क्वेश्चन साथियों इस क्लास से पक्के हो जाएंगे। तो फटाफट साथियों क्लास के लिए आप सभी लोग तैयार हो जाइए। और सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी टॉपिक साथियों ट्रेंडिंग टॉपिक हैं परीक्षा में आते ही आते हैं, उन सभी टॉपिक्स को संपूर्ण निचोड़ साथियों मैं वीडियो के माध्यम से आपको दूंगा। इस क्लास की आपको जो ये क्वेश्चंस देख रहे हो इसकी उत्तरमाला साथियों नीचे लगी हुई है 50 क्वेश्चंस के, इन क्वेश्चंस की इसकी PDF भी आपको दी जाएगी। कैसे दी जाएगी ये वीडियो में बताया जाएगा। चलिए, तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि प्रेम वाटिका पुस्तक के लेखक कौन है। आपको ध्यान रखना है साथियों, रसखान इस पुस्तक के लेखक है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। पंचतंत्र पुस्तक के लेखक साथियों कौन है, तो पंचतंत्र पुस्तक के लेखक आपको ध्यान रखना है कौन है, विष्णु शर्मा है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए साथियों, आप लोग यहाँ पर यह भी देखिएगा कि 50 क्वेश्चन में से आप लोग कितने क्वेश्चंस कर पा रहे हो। अगर आप साथियों 25 के आसपास क्वेश्चन आपने कर दिखाए तो बहुत शानदार आपका स्कोर होगा। बुद्ध चरितम पुस्तक के लेखक आपसे पूछे जा रहे हैं, तो बुद्ध चरितम पुस्तक के लेखक कौन है, अश्वघोष हैं, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कादम्बरी पुस्तक के साथियों लेखक कौन है, तो कादम्बरी पुस्तक के लेखक कौन है, बाणभट्ट हैं, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि अमर कोश पुस्तक के लेखक कौन है, तो अमर कोश पुस्तक के लेखक आपको ध्यान रखना है अमर सिंह है। मैं आप सभी लोगों से यहाँ पर रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एक बार लाइक कर देंगे और वीडियो को अपने मित्रों के साथ तो कम से कम एक ग्रुप में साथियों इस वीडियो को भी अवश्य शेयर कर देंगे, ठीक है। और चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लिया होगा आपने। तो शाहनामा पुस्तक के लेखक कौन है, फिरदौसी है, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। साहित्य लहरी की अगर बात करते हैं तो साहित्य लहरी पुस्तक के लेखक कौन है, तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कि सूरदास के साथ जाएगा। तो सूरदास साथियों पुस्तक कौन सी लिखी थी इन्होंने, साहित्य लहरी नाम की लिखी थी। उसके बाद देखिए सूरसागर पुस्तक के लेखक कौन है, तो सूरसागर पुस्तक के लेखक कौन है, ये भी सूरदास हैं। यानी कि आपको ध्यान ये रखना है कि साहित्य लहरी के भी लेखक कौन है, सूरदास हैं, और उसके अलावा सूरसागर से लेखक भी कौन है, सूरदास हैं। चलिए उसके बाद देखिए हुमायूं नामा पुस्तक की लेखिका कौन है, तो हुमायूं नामा पुस्तक की लेखिका कौन है साथियों, गुलबदन बेगम है, इसलिए आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर आपका टारगेट जो होना चाहिए मैं आपको फिर से बता देता हूं कि 50 में से 25 का आपका टारगेट होना चाहिए। चलिए, और एक बार अपना टारगेट कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताएंगे कि आपके 50 में से, इन 50 क्वेश्चन में से 25 क्वेश्चन आप लोग कर पाए या नहीं कर पाए। अगर 25 से ऊपर क्वेश्चन कर लेते हैं या 25 से 30 के आसपास कर लेते हैं, तैयारी आपकी बहुत शानदार मानी जाएगी, सिलेक्शन के हकदार आप हो जाओगे।
तो गीतांजलि पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? रविन्द्रनाथ टैगोर गीतांजलि पुस्तक के लेखक हैं। उसके बाद देखिए गार्डनर पुस्तक के लेखक कौन है? तो गार्डनर पुस्तक के लेखक साथियों कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, आपको ध्यान रखना है। तो अगर आपका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए उसके बाद देखिए कि हंगरी स्टोन्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो हंगरी स्टोन्स नाम के पुस्तक के लेखक कौन है? ये भी रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। उसके बाद देखिए पोस्ट ऑफिस पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? पोस्ट ऑफिस पुस्तक के लेखक भी कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। तो रविन्द्रनाथ टैगोर की कौन कौन सी पुस्तकें आपको ध्यान रखना है? पोस्ट ऑफिस आपको ध्यान रखना है, हंगरी स्टोन्स आपको ध्यान रखना है और गार्डनर आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि भगवत गीता पुस्तक के लेखक कौन है? तो भगवत गीता पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? वेद व्यास हैं, आपको ध्यान रखना है। एक बार आप सभी लोग क्या करेंगे भाई, क्लास को शेयर कर देंगे। तो फटाफट क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए, अपने दोस्तों अपने मित्रों के साथ शेयर कर दीजिए और आपको जिन जिन टॉपिक्स पर क्लासेस चाहिए हैं उन सभी टॉपिक्स के नाम आप एक बार कमेंट कर देंगे। चलिए कामायनी पुस्तक के लेखक कौन है? तो कामायनी के पुस्तक के लेखक साथियों कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एशेज ऑन गीता पुस्तक के लेखक कौन है? तो एशेज ऑन गीता पुस्तक के लेखक साथियों अरविंद घोष हैं, इसलिए आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। PDF आपको साथियों मिल जाएगी, कैसे मिलेगी ये मैं आपको बताने वाला हूं। उसके बाद देखिए अष्टाध्यायी पुस्तक के लेखक कौन है? तो पाणिनि जी अगर आपका उत्तर है तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि पाणिनि के द्वारा अष्टाध्यायी नाम की पुस्तक लिखी गई थी। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक अगर आपसे परीक्षा में पूछ लिया जाए तो अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? चाणक्य हैं। और भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? तो चाणक्य को कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, और भारतीय राजनीतिक विचार का जनक किसे कहा जाता है? ये भी चाणक्य को ही कहा जाता है। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप सभी जानते हैं इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है, मेगस्थनीज हैं। और मेगस्थनीज साथियों कहाँ के थे? यूनान यानी कि ग्रीस के थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। मेघदूत पुस्तक के लेखक कौन है? जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे। तो कालिदास की अगर बात करें यानी कि भारत का शेक्सपियर कहे जाने वाले कालिदास ने मेघदूत नाम की पुस्तक लिखी थी, इसलिए आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल करेक्ट है। गीत गोविंद पुस्तक के लेखक कौन है? तो साथियों गीत गोविंद पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? जयदेव हो जाएंगे, आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ए के साथ। पद्मावत पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? तो मलिक मोहम्मद जायसी साथियों पद्मावत पुस्तक के लेखक हो जाएंगे। आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ? बी के साथ। आईने अकबरी पुस्तक के लेखक साथियों कौन हो जाएंगे? तो आईने अकबरी पुस्तक के लेखक फटाफट बताने की कोशिश कीजिए। अबुल फजल अगर आपका उत्तर है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका भाई, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। चलिए उसके बाद देखिए कि अकबर नामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो अकबर नामा पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? अबुल फजल हो जाएंगे। तो जो लोग भी यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। बीजक पुस्तक के लेखक कौन है? तो साथियों कबीर दास के द्वारा बीजक पुस्तक को लिखा गया था, इसलिए आंसर आपका जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। गोदान पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? प्रेमचंद्र की अगर बात करें तो प्रेमचंद यानी कि धनपत राय इनके बचपन का नाम था, तो साथियों गोदान के लेखक कौन हो जाएंगे? मुंशी प्रेमचंद्र हो जाएंगे।
उसके बाद देखेंगे कि कर्मभूमि पुस्तक के लेखक कौन है। तो कर्मभूमि पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? गोदान के लेखक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद्र हैं। ठीक है साथियों, चलिए गोल्डन थ्रेशोल्ड की अगर बात करें तो गोल्डन थ्रेशोल्ड पुस्तक के लेखक कौन है आपको बताना है। साथियों भारत की कोकिला कही जाने वाली सरोजिनी नायडू की अगर बात करें तो गोल्डन थ्रेशोल्ड पुस्तक की लेखिका है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि माई डेज इस पुस्तक के लेखक कौन है। तो माई डेज नाम की पुस्तक के लेखक आर के नारायण है, आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। देवदास की अगर बात करें तो देवदास साथियों फिल्म आपने देखी होगी, लेकिन यहाँ पर देवदास पुस्तक की अगर बात करें तो साथियों देवदास पुस्तक के लेखक कौन है? तो शरद चंद्र चट्टोपाध्याय हैं। इसलिए आंसर अगर आपका है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। हिंदुइज्म की यहाँ पर बात चल रही है तो हिंदुइज्म नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो नीरज चंद्र चौधरी का नाम आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यही हिंदुइज्म नामक पुस्तक के लेखक हैं। चलिए महाभारत की बात है तो महाभारत नामक पुस्तक के लेखक कौन है आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों महाभारत की अगर बात करें साथियों तो आंसर आपका जो जाएगा वो वेद व्यास के साथ जाएगा। तो जिनका भी आंसर डी है बिल्कुल करेक्ट है। इंटरनल इंडिया की अगर बात करें तो इंटरनल इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? इंदिरा गांधी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इंटरनल इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? इंदिरा गांधी है। आंसू की अगर बात करें, आपने बहुत पढ़ा होगा साथियों हिंदी में, तो जयशंकर प्रसाद साथियों आंसू पुस्तक के लेखक है। तो जिनका भी आंसर यहां पर है ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल करेक्ट है। इंडियन फिलॉसफी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? सर्वपल्ली राधाकृष्ण, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो लोग भी यहाँ पर हैं ऑप्शन नंबर ए के साथ बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। रघुवंशम पुस्तक के लेखक कौन है? तो रघुवंशम पुस्तक के लेखक कौन है साथियों? भारत के शेक्सपियर कहे जाने वाले कालिदास की अगर बात करें तो रघुवंशम नामक पुस्तक के लेखक हैं। चलिए कुली पुस्तक के लेखक की अगर बात करें तो साथियों कुली पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? मुल्क राज आनंद हो जाएंगे कुली पुस्तक के लेखक, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए द जजमेंट, द जजमेंट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो साथियों यहां पर अगर बात करें, ये जो नैयर आपको दिख रहा है, नैयर से शब्द बन जाएगा न्याय। क्या बन जाएगा? न्याय बन जाएगा। तो न्याय कौन करता है? जज साहब ही तो न्याय करते हैं। तो ऐसे ट्रिक से भी आप लोग याद कर सकते हो। अगर आपको चाहिए है कि हर क्लास ट्रिक से हो तो वो भी आप लोग बताएंगे कमेंट सेक्शन में, आपके लिए वो भी बनाई जाएगी ट्रिक से। तो द, द जजमेंट पुस्तक की अगर बात करें, जजमेंट पुस्तक की बात करें तो इसके पुस्तक के लेखक कुलदीप नैयर हो जाएंगे। उसके बाद देखिए इंडिया आफ्टर नेहरू, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंडिया आफ्टर नेहरू के पुस्तक के लेखक भी कौन हो जाएंगे? कुलदीप नैयर हो जाएंगे। और द जजमेंट पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? ये भी कुलदीप नैयर हो जाएंगे। गबन पुस्तक की अगर लेखक की बात करें तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाना चाहिए? मुंशी प्रेमचंद्र के साथ आपका आंसर जाना चाहिए। बहुत बढ़िया, very good class. Malgudi days आप बहुत देखते होंगे बचपन में भाई, हम भी दीवाने थे मालगुडी डेज के, आप भी दीवाने हो गए। और आर के नारायण का नाम आपने जरूर सुना होगा। तो आर के नारायण के द्वारा मालगुडी डेज वो कहानी लिखी गई थी, वो पुस्तक लिखी गई थी। चलिए गाइड पुस्तक के लेखक कौन है बताने की कोशिश कीजिए। तो देखिए मालगुड़ी डेज जिस जो लेखक है ना, वही साथियों गाइड नामक पुस्तक के लेखक हैं। तो आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि 50 क्वेश्चन साथियों हम लोग करेंगे और ऐसे टॉपिक को यहाँ पर बिल्कुल खत्म कर देंगे जड़ से इन 50 क्वेश्चन के माध्यम से कि कोई सानी आपका नहीं होगा, यानी कि कोई बराबरी आपकी नहीं कर सकेगा, आप एक यूनिक बंदे कहलाओगे। सेतुबंध पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? तो प्रवर्सन की बात करें तो सेतुबंध पुस्तक के लेखक हो जाएंगे। मृच्छकटिकम आपके बहुत परीक्षा में पूछी जाती है, तो मृच्छकटिकम जितना नाम बड़ा है इसके लेखक उतने ही छोटे वाले हैं, यानी कि शूद्रक नाम छोटा सा है बिल्कुल। मृच्छकटिकम नामक पुस्तक के लेखक शूद्रक हैं। कामसूत्र की अगर बात करते हैं तो कामसूत्र नामक पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? वात्स्यायन हो जाएंगे। आपको ध्यान रखना है आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। और जिनका भी आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। क्लास को आप सभी लोग एक बार शेयर करेंगे। आप सभी का कर्तव्य बनता है कि अगर निःशुल्क आपको क्लास दी जा रही है, आपको सब कुछ दिया जा रहा है साथियों, एक पैसा आपसे नहीं दिया जा रहा है, तो क्लास आपके लिए शेयर जरूर करना बनता है। तो बिना कहे साथियों डेली क्लास को शेयर कर दिया करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो आपको इस चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराई जाती रहेंगी। भारत जीतता है आज़ादी के लिए, भारत जीतता है आज़ादी, इसके लेखक आपसे पूछे जा रहे हैं तो कौन है साथियों? तो अबुल कलाम आज़ाद की अगर बात करें, आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। ऐतिहासिक पुस्तक दिल्ली ए नॉवेल, ए पुस्तक के लेखक कौन है? तो दिल्ली ए नॉवेल पुस्तक के लेखक साथियों कौन है? खुशवंत सिंह है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए हितोपदेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है साथियों, बताने की कोशिश कीजिए। तो ना, आपको ध्यान रखना है कि नारायण पंडित जो है ये कौन है साथियों? हितोपदेश पुस्तक के लेखक हैं, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखेंगे साथियों अंतिम नंबर का यानी कि आखिरी नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और आपको बताना है कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर क्या हो सकता है कि अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? चाणक्य हैं, सेल्यूकस हैं, चंद्रगुप्त हैं या मेगस्थनीज हैं। चलिए तो यहाँ पर साथियों आप सभी लोग क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में इसका जवाब देंगे और वीडियो क्लास आपको कैसी लगी एक बार कमेंट सेक्शन में बड़े ही प्यारे तरीके से आप सभी लोग जरूर बताएंगे। उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को एक बार लाइक करके शेयर अवश्य कीजिएगा। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।